नमस्कार दोस्तों, खेल कूद 2021 इंपॉर्टेंट इसलिए बन जाएगा ये टॉपिक क्योंकि आपको पता है कोई सा भी कंपटीशन एग्जाम हो, खेल कूद से रिलेटेड एक या दो पर्सन आपके जो करंट के हैं वो पूछे जाते हैं। तो मित्रों, खेल कूद 2021 जिसमें खेल खिलाड़ी और ओलंपिक से रिलेटेड 50 महत्वपूर्ण, टॉप 50 महत्वपूर्ण पर्सन इस क्लास के अंदर मैं लेकर आया हूं। एक बार अंत तक समय निकालकर इस क्लास को आप जरूर अटेंड करें दोस्तों। हर एक क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। चलते हैं दोस्तों क्लास की ओर। एक बार सभी मित्र वीडियो को लाइक, शेयर और जो नए साथी है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे मित्रों, नवंबर तक के यानी 2021 के नवंबर तक के हर प्रकार के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन आएंगे शुरू के अंदर जो विगत जो परीक्षाएं हुई है 2021 में उनके अंदर आए हुए हैं वो भी आपको यहां पर बताए गए हैं। पहला क्वेश्चन आया हुआ क्वेश्चन, 24 जुलाई 2021 को किस भारतीय खिलाड़ी ने टोक्यो ओलंपिक में भारत की तरफ से पहला पदक जीता? आया हुआ क्वेश्चन है इस साल। पूछा क्या है कि कौन से खिलाड़ी ने टोक्यो ओलंपिक के अंदर भारत की तरफ से पहला पदक जीता 24 जुलाई को मित्रों? मीराबाई चानू ने। किसने जीता था? साइखोम मीराबाई चानू ने। ऑप्शन तीन ही आपका यहां पे सही रहेगा। बात करते हैं कि मीराबाई चानू ने किस वर्ग के अंदर ये किताब जीता, तो भारोत्तोलक के अंदर ये किताब जीता था और किताब के अंदर उन्होंने क्या प्राप्त किया था दोस्तों? रजत पदक प्राप्त किया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ओलंपिक से रिलेटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर दो। जुलाई 2020 में अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ द्वारा जारी महिला एवं पुरुष मुक्केबाजी की विश्व रैंकिंग में कौन सा भारतीय मुक्केबाज बावन किलोग्राम भार वर्ग में कुल 1300 अंकों के साथ पहले स्थान पर है दोस्तों? कौन है? अमित पंदाल। क्वेश्चन नंबर तीन है हमारा, 18 जून 2021 को भारत के महान एथलीट मिल्खा सिंह का निधन हो गया। मिल्खा सिंह के संबंध में विकल्प में से कौन सा तथ्य सही नहीं है वो आपको बताना है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आ चुका है मित्रों। तो देखिए पहला है, मिल्खा सिंह ने वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन में एशियाई खेलों में 200 मीटर और 400 मीटर में स्वर्ण पदक जीता था। ये एकदम सही कथन कथन है दोस्तों। दूसरा देखिए, विदेश और विश्व में फ्लाइंग सिख यानी कि उड़न सिख के नाम से प्रसिद्ध थे, ये भी सही है। वह वर्ष 1960 में रोम ओलंपिक में 400 मीटर रेस स्पर्धा के फाइनल में चौथे स्थान पर रहे, ये भी सही है।
उन्हें 1960 में पद्म भूषण सम्मान से सम्मानित किया गया, ये आपका गलत है। तो चार नंबर ऑप्शन यहाँ पे आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर चार। तेरह मई 2021 को किसे भारतीय महिला क्रिकेट टीम का मुख्य कोच नियुक्त किया गया है? भारतीय महिला क्रिकेट टीम के मुख्य कोच किनको नियुक्त किया गया है दोस्तों? रमेश पोवार को। ऑप्शन तीन यहाँ पे सही आपका रहने वाला है। क्वेश्चन नंबर पांच की ओर चलते हैं। पांच नंबर क्वेश्चन है आपका, पांच नंबर क्वेश्चन देखिए, चार मार्च 2021 को कौन बल्लेबाज किसी अंतर्राष्ट्रीय मैच में एक ओवर में छह छक्के लगाने वाला विश्व का तीसरा बल्लेबाज बन गया है दोस्तों? एक ओवर में छह छक्के भारत के किस बल्लेबाज ने लगाए हैं? युवराज सिंह ने इंग्लैंड के खिलाफ, लेकिन 4 मार्च 2021 को लगाए थे किरोन पोलार्ड ने दोस्तों। दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। छह नंबर क्वेश्चन है, मार्च 2021 में वनडे क्रिकेट में अपना पदार्पण मैच में किस क्रिकेटर ने सबसे तेज अर्धशतक लगाने का रिकॉर्ड बनाया? अपना पहला ही मैच और सबसे तेज अर्धशतक किसने लगाया दोस्तों? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कुणाल पांड्या ने। ऑप्शन दो सही रहेगा। भारतीय टीम में ऑलराउंडर के रूप में ये क्रिकेट खेलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। ओलंपिक खेलों में जिम्नास्टिक स्पर्धा में जज के तौर पर जाने जाने वाले पहले भारतीय कौन है? तो ओलंपिक खेलों की जिम्नास्टिक स्पर्धा है, उसमें जज के तौर पर चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन है? दीपक काबरा दोस्तों। एक नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। 12 मार्च 2021 को किस भारतीय महिला क्रिकेटर ने, 12 मार्च 2021 की बात है, किस भारतीय महिला क्रिकेटर ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों टी ट्वेंटी, वनडे और जो हमारा टेस्ट होता है उनमें दस हजार रन बनाने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी और विश्व की दूसरी महिला क्रिकेटर बन गई है। तीनों के दस दस हजार रन तीनों के अंदर बना लिए हैं इसने। तो कौन है दोस्तों ये? ये है आपकी मिताली राज। ऑप्शन चार यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। तेरह जुलाई 2021 को cricketer, cricket T twenty format में चौदह हजार रन बनाने वाले विश्व के पहले पहले बल्लेबाज है। तो क्रिकेट टी ट्वेंटी फॉर्मेट है उसके अंदर चौदह हजार रन बनाने वाले विश्व के पहले बल्लेबाज बन गए हैं आपके क्रिस गेल दोस्तों। ऑप्शन एक यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है आपका, तीस जुलाई से एक अगस्त 2021 के मध्य, तीस जुलाई से एक अगस्त दो हजार एक के मध्य, दो हजार इक्कीस के मध्य टोक्यो ओलंपिक 2020 में पुरुषों एवं महिलाओं की पुरुषों एवं महिलाओं की 100 मीटर दौड़ स्पर्धा संपन्न हुई। 30 जुलाई से 1 अगस्त के मध्य हुई थी दौड़ ये। इस स्पर्धा के संबंध में विकल्प में से कौन सा तथ्य सही नहीं है वो आपको बताना है। तो देखिए मित्रों, पुरुषों की 100 मीटर दौड़ का स्वर्ण पदक इटली के लामोट मार्सेल जेकब्स ने जीता, सही है। जेकब्स 100 मीटर दौड़ में स्वर्ण पदक ओलंपिक में जीतने वाले इटली के पहले खिलाड़ी है, यह भी सही है। महिलाओं की 100 मीटर दौड़ का स्वर्ण पदक सेली एन फ्रेजर प्राइस ने जीता, यह गलत है। बीजिंग ओलंपिक 2008 के बाद पहली बार जमैका ने महिलाओं की 100 मीटर दौड़ स्पर्धा के सभी स्वर्ण पदक जीते हैं, यह सही है। तो यहाँ पे तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा क्योंकि ये सत्य यानी गलत है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 11। देखिए 26 जून 2021 को कौन महिला खिलाड़ी स्ट्रीट स्केट बोर्डिंग स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतकर ओलंपिक इतिहास में सबसे कम उम्र में स्वर्ण पदक जीतने वाली दूसरी खिलाड़ी बन गई है? कौन है दोस्तों ये? ये है आपकी मोमीजी नीसिया। ऑप्शन दो यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। 7 अगस्त 2021 को टोक्यो ओलंपिक 2020 में, ये टोक्यो ओलंपिक होना था 2020 में, कोरोना की वजह से 2021 में हुआ है मित्रों। तो बताइए 7 अगस्त 2021 को टोक्यो ओलंपिक 2020 में जेवलिन थ्रो यानी भाला फेंक का फाइनल मुकाबला हुआ। इस मुकाबले के संबंध में विकल्प में से कौन सा तथ्य सही नहीं है वो आपको यहां पे बताना है। पहला देखिए, भारत के नीरज चोपड़ा ने सत्यासी दशमलव पांच आठ मीटर भाला फेंक कर स्वर्ण पदक जीता, सही है दोस्तों, सही है आपका ये। भाला दिवस 7 अगस्त को मनाया जाएगा हर साल इस साल से दोस्तों। दूसरा देखिए, वह ओलंपिक में व्यक्तिगत स्पर्धा में स्वर्ण जीतने वाले पहले भारतीय है, ये आपका गलत है दोस्तों, दो नंबर ऑप्शन गलत। तीसरा देखिए, चेक गणराज्य के जेकब वाडनेग ने छियासी दशमलव छह सात मीटर भाला फेंक कर रजत पदक जीता, यह सही है। चेक गणराज्य, चेक गणराज्य ने ही रजत और कांस्य दोनों जीते थे दोस्तों भाला फेंक में। के ही विटेसोलाव वेस्ली ने पचासी दशमलव चौवालीस मीटर भाला फेंक कर कांस्य पदक जीता, यह भी सही है। तो ये गलत क्यों है? व्यक्तिगत स्पर्धा में नीरज चोपड़ा स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय नहीं है दोस्तों। कारण क्या है दोस्तों? भाला फेंक में इस बार भारत ने स्वर्ण पदक जीता, लेकिन इससे पहले व्यक्तिगत स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीत चुके हैं कौन? अभिनव बिंद्रा, ये दूसरे भारतीय खिलाड़ी है दोस्तों।
तो ऑप्शन दो यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। 6 अगस्त 2021 को टोक्यो ओलंपिक 2020 की में टेबल टेनिस स्पर्धा महिला एवं पुरुष संपन्न हुई। इस स्पर्धा के विजेताओं के संबंध में विकल्प में से कौन सा कथन या तथ्य सही नहीं है? मित्रों, यहाँ पे आप सभी को एक बात बता दूं कि अंत के अंदर जैसे ही हमारी एक 50 क्वेश्चन कंप्लीट होंगे उसके बारे में टोक्यो ओलंपिक है उसके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं वो फैक्ट है आपके सामने मैं रख दूंगा, इसलिए अंत तक आप मेरे साथ बने रहें। इससे बाहर आपके टोक्यो ओलंपिक से कोई क्वेश्चन नहीं बनेगा, वो फैक्ट मैं बता दूंगा। तो पहले क्वेश्चन नंबर तेरह यानी हम 50 क्वेश्चन देख लेते हैं। 6 अगस्त 2021 को टोक्यो ओलंपिक 2020 में टेबल टेनिस स्पर्धा महिला एवं पुरुष संपन्न हुई। इस स्पर्धा के विजेताओं के संबंध में विकल्प में से कौन सा तथ्य सही नहीं है वो आपको बताना। पहला देखिए, पुरुष एकल का स्वर्ण पदक चीन के मलांग ने जीता था, सही है। महिला एकल का स्वर्ण पदक चीन की चेन मेंग ने जीता था, सही है ये भी। मिश्रित युगल स्पर्धा का स्वर्ण पदक जुन मिजुतानी और मीमा इतो की जापानी जोड़ी ने जीता, यह भी सही है। महिला टीम स्पर्धा का स्वर्ण पदक जापान ने जीता, गलत है आपका ये। ऑप्शन चार यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर चौदह। सात अगस्त 2021 को भारतीय पहलवान बजरंग पूनिया ने किस पहलवान को पराजित कर कांस्य पदक जीता था दोस्तों? किसको किया था? दौलत नियाज बेकोब को। दौलत नियाज बेकोब को पराजित करके बजरंग पूनिया ने ओलंपिक के अंदर पैंसठ किग्रा भार वर्ग के अंदर क्या जीता था? कांस्य पदक दोस्तों। एक नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। 24 जुलाई 2021 को किस भारतीय खिलाड़ी ने टोक्यो ओलंपिक में भारत की तरफ से पहला पदक जीता? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मीराबाई चानू, साइखोम मीराबाई चानू ने जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। जुलाई 2020 में अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ द्वारा जारी महिला एवं पुरुष मुक्केबाजी विश्व रैंकिंग में, यह हमने क्वेश्चन देख लिया है दोस्तों, ये क्वेश्चन हमने देख लिया है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सत्रह, पच्चीस अप्रैल 2021 को ताशकंद में संपन्न एशियाई भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2020 में भारत पदक तालिका में किस स्थान पर रहा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है ये भी दोस्तों। और इसके अंदर भारत आठवें स्थान पर रहा था दोस्तों। कौन से स्थान पर? आठवें। ऑप्शन चार यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर अठारह, मार्च 2021, मार्च 2021 कौन महिला तलवारबाज टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय तलवारबाज बन गई है? महिला तलवारबाज, जो पहली महिला तलवारबाज है टोक्यो ओलंपिक क्वालिफाई करने वाली, कौन है? सीए भवानी देवी। ऑप्शन एक आपका यहां पे सही रहेगा। सीए भवानी देवी है, ये तमिलनाडु राज्य से इनका संबंध है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। 18 अप्रैल 2021 को संपन्न सीनियर एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2021 में भारत कुल कितने पदक प्राप्त कर पदक तालिका में तीसरे स्थान पर रहा दोस्तों? भारत ने कितने पदक प्राप्त किए थे? चौदह पदक यहाँ पर प्राप्त किए थे और तीसरे स्थान पर यहाँ पर भारत रहा था दोस्तों। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बन सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 20। मार्च 2021 में जर्मनी के थॉमस बाक को आईओसी के एक सौ सैंतीसवें सत्र में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का पुनः अध्यक्ष चुना गया है। ध्यान से पढ़े, उनके चुनाव के संबंध में विकल्प में से कौन सा तथ्य सही नहीं है दोस्तों? पहला है, चुनाव में कुल चौरानवे वैध मतों में से तिरानवे वोट उनके पक्ष में, मात्र एक वोट उनके विपक्ष में पड़ा, यह सही है। उनका कार्यकाल टोक्यो 2021 ओलंपिक के अंतिम दिन अर्थात 8 अगस्त 2021 को समाप्त होगा, हो रहा था दोस्तों, जिसको आगे बढ़ा दिया गया है, यह भी आपका सही है। तीसरा देखिए, उनका दूसरा कार्यकाल 9 अगस्त 2021 से वर्ष 2026 तक रहेगा, नहीं, क्योंकि 8 वर्ष के लिए उनका कार्यकाल चुना गया आगे, तो तीन नंबर ऑप्शन आपका क्या हो गया, गलत हो गया। 2021 से 2029 तक रहेंगे। थॉमस बाक पहली बार वर्ष 2013 में ब्यूनस आयर्स में आईओसी सत्र में 8 वर्ष के कार्यकाल के लिए आईओसी के अध्यक्ष चुने गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 21। दिसंबर 2020 में क्रिकेट की बाइबल कही जाने वाली विजडन पत्रिका द्वारा आईसीसी के ऑल टाइम सर्वश्रेष्ठ रैंकिंग के आधार पर चुने गए सर्वश्रेष्ठ वनडे एकादश में शामिल एकमात्र भारतीय खिलाड़ी कौन है दोस्तों? तो यहां से क्वेश्चन पहला बन सकता है कि क्रिकेट की बाइबल किसको कहा जाता है? विजडन पत्रिका को कहा जाता है। और इसके अंदर ऑल टाइम सर्वश्रेष्ठ रैंकिंग के आधार पर चुने गए जो सर्वश्रेष्ठ एकादश है उनमें एकमात्र भारतीय है और वो है कपिल देव। एक नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, वर्ष 2034 में एशियाई खेलों का आयोजन कहां किया जाएगा? 2034 के अंदर एशियाई खेलों का आयोजन कहां पर किया जाएगा दोस्तों? रियाद के अंदर। ऑप्शन 4 यहां पे सही रहेगा। 2034 की बात कर रहे हैं तो 2000 आपको मैं बता दूं कि 2030 में कहां पर होंगे, तो 2030, 2030 के अंदर इनका आयोजन किया जाएगा दोहा कतर के अंदर। दोहा कतर, दोहा कतर की राजधानी है दोहा, वहां पर इनका आयोजन किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, पेरिस, पेरिस ओलंपिक 2024 में किस स्पर्धा को आधिकारिक तौर पर शामिल किया गया है?
पेरिस ओलंपिक 2024 है, उसके अंदर आधिकारिक तौर पर किस किस स्पर्धा को शामिल किया गया है? ब्रेक डांस को। ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 24 देखिए, 30 जून 2021 को विश्व का सबसे युवा, सबसे कम उम्र में शतरंज ग्रैंड मास्टर बने। 30 जून 2021 को कौन बने दोस्तों? अभिमन्यु मिश्रा। ऑप्शन चार सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 6 अगस्त 2021 को भारत के सर्वोच्च खेल पुरस्कार राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर रखा गया है मेजर ध्यानचंद ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है, ऑप्शन एक सही रहेगा। बात यहां पे यह भी हो सकती है क्योंकि ये क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट बनता है, चेंज किया गया नाम, तो यह भी पूछा जा सकता है कि मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार है, इसका पहले नाम था राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, इसको कब शुरू किया गया? तो इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे के अंदर दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अगस्त 2021 में संपन्न फिडे शतरंज विश्व कप 2021 का खिताब किसने जीता दोस्तों? किसने जीता? जैन क्रिस्टोफ डूडा ने। ऑप्शन तीन सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। 4 अगस्त 2021 को संपन्न फिडे महिला शतरंज विश्व कप 2021 का खिताब किसने जीता? किसने जीता दोस्तों? एलेक्जेंड्रा कोस्टेनियुक ने दोस्तों। ऑप्शन एक सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28। थोड़े से क्रिकेट के बारे में देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अब यहां से। 28 से 23 जुलाई 2021 के मध्य भारत और श्रीलंका के बीच तीन एक दिवसीय मैचों की सीरीज श्रीलंका में संपन्न हुई। इस सीरीज के संबंध में विकल्पों में से कौन सा तथ्य सही नहीं है वो आपको बताना। पहला है, इस एक दिवसीय सीरीज को भारत ने दो एक से जीता, सही है। इसमें भारतीय टीम के कप्तान शिखर धवन थे, यह भी सही है। इस सीरीज में भारतीय टीम के ईशान किशन को प्लेयर ऑफ द सीरीज चुना गया, गलत बात है ये, ईशान किशन को नहीं चुना गया था दोस्तों, सूर्य कुमार यादव को, सूर्य कुमार यादव को प्लेयर ऑफ द सीरीज चुना गया था, इंपॉर्टेंट बन सकता है। इस सीरीज के तीसरे और अंतिम मैच में भारत के पांच खिलाड़ियों ने अंतर्राष्ट्रीय वनडे क्रिकेट में पदार्पण किया, यह भी सही है। तो तीन नंबर ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। 16 जून 2021 से 14 जुलाई 2021 के दौरान भारत की महिला क्रिकेट टीम इंग्लैंड के दौरे पर रही। इस दौरे के संबंध में विकल्प में से कौन सा तथ्य सही नहीं है वो आपको बताना है। तो चलिए मित्रों देखते हैं चारों कथन। पहला कथन है, भारत की महिला क्रिकेट टीम और इंग्लैंड की महिला क्रिकेट टीम के मध्य ब्रिस्टल में खेला गया एकमात्र टेस्ट मैच ड्रॉ रहा, यह तो सही है आपका। तीन एक दिवसीय मैचों की सीरीज और तीन टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज दोनों को इंग्लैंड ने दो एक से जीत लिया, यह भी सही है। तीसरा देखिए, तीन एक दिवसीय मैचों की सीरीज इंग्लैंड के सोफी एक्लेस्टोन यानी प्लेयर ऑफ द सीरीज चुनी गई, यह भी सही है। तीन टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज में इंग्लैंड की Danielle Boyd player of the series चुनी गई, यह गलत है दोस्तों।
इस जो दोस्तों आपकी सीरीज हुई थी इसके अंदर प्लेयर ऑफ the series किसको चुना गया था? सोफी एक्सटोनी को, दोनों ही के अंदर। तो चार नंबर गलत है आपका, ऑप्शन चार सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। 21 मार्च 2021 को संपन्न road safety world cup T twenty series 2020-21 का खिताब किसने जीता? इंडिया लीजेंड्स ने दोस्तों, एक नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 20 जुलाई 2021 को भारत और इंग्लैंड की महिला क्रिकेट टीमों के बीच तीन मैचों की एक दिवसीय श्रृंखला संपन्न हुई। इस श्रृंखला के संबंध में विकल्प में से कौन सा सही नहीं है? पहला है, इंग्लैंड की महिला क्रिकेट टीम ने यह सीरीज दो एक से जीती, सही है। इस श्रृंखला में सर्वाधिक विकेट आठ विकेट, सर्वाधिक विकेट आठ विकेट लिए। इस श्रृंखला में सर्वाधिक रन 2026 रन भारत की मिताली राज ने बनाई, यह भी सही है। इस श्रृंखला में भारत की मिताली राज को प्लेयर ऑफ the series दिया गया, यह भी सही है। आपका दो नंबर कथन यहाँ पे कुछ हल्का सा दिया गया तो दो नंबर ऑप्शन यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है आपका बत्तीस। अठारह से तेईस जून 2021 के मध्य आयोजित आईसीसी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप के पहले संस्करण के फाइनल मैच में के संबंध में विकल्प में से कौन सा तथ्य सही नहीं है? पहला देखिए, विश्व टेस्ट चैंपियनशिप के पहले संस्करण का फाइनल मुकाबला साउथ कैप्टन इंग्लैंड में खेला गया, सही है। न्यूजीलैंड ने भारत को आठ विकेट से पराजित कर फाइनल मुकाबला जीत लिया, सही है। विजेता टीम को पुरस्कार स्वरूप एक दशमलव छह मिलियन डॉलर की राशि प्रदान की गई, सही है। न्यूजीलैंड के केन विलियमसन को मैन ऑफ the match चुना गया, ये गलत है दोस्तों। केन विलियमसन को मैन ऑफ the match इसके अंदर नहीं चुना गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तैंतीस। अप्रैल 2021 के विजडन क्रिकेट अल्मानेक द्वारा 2021 संस्करण के विजेताओं की घोषणा की गई। इस संबंध में विकल्प में से कौन सा तथ्य सही नहीं है वो आपको बताना है। पहला है, इंग्लैंड के बेन स्टोक्स को लगातार दूसरे वर्ष का सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर चुना गया, सही है। ऑस्ट्रेलिया का वेन मुनी, वेत मुनी सर्वश्रेष्ठ महिला क्रिकेटर चुनी गई, यह भी सही है। आगे है, डेविड मलान को सर्वश्रेष्ठ टी ट्वेंटी क्रिकेटर चुना गया, यह गलत है। भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान विराट कोहली को 2010 वाले दशक का सर्वश्रेष्ठ एक दिवसीय क्रिकेटर चुना गया, यह भी सही है। तो तीन नंबर ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार अगस्त अप्रैल 2021 को लगातार 22 वनडे जीतने का वर्ल्ड रिकॉर्ड किस देश की महिला क्रिकेट टीम ने बनाया है दोस्तों? ऑस्ट्रेलिया ने। ऑप्शन दो सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। 13 मई 2021 को आईसीसी द्वारा MRF tyres ICC men's test team की रैंकिंग का वार्षिक अपडेट जारी किया गया। इस वार्षिक अपडेट में कौन सा देश रैंकिंग में पहले स्थान पर है दोस्तों। कौन सा है? भारत देश पहले स्थान पर इसके अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां पे दूसरे स्थान की भी बात हो सकती है। दूसरे विश्व टेस्ट चैंपियनशिप में न्यूजीलैंड है वो दूसरे स्थान पर, पहले पे कौन है? भारत है दोस्तों। नेक्स्ट में चलते हैं। 20 मार्च 2021 को भारत और इंग्लैंड के बीच पांच टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज भारत में संपन्न हुई। इस सीरीज के संबंध में विकल्प में से कौन सा तथ्य सही नहीं है वो बताना है। तो पहला देखिए, भारत ने यह टी ट्वेंटी सीरीज तीन दो से जीती, सही है। इस सीरीज में विराट कोहली को प्लेयर ऑफ the match series चुना गया, यह भी सही है। इस सीरीज में सर्वाधिक रन 231 भारतीय कप्तान विराट कोहली ने बनाई, यह भी सही है। इस सीरीज में सर्वाधिक आठ विकेट इंग्लैंड के नहीं, जोफ्रा आर्चर ने नहीं लिए थे, भारत के शार्दुल ठाकुर ने लिए थे। किसने? शार्दुल ठाकुर ने। तो आपका गलत कौन सा हो गया? चार नंबर वाला, ऑप्शन चार सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सैंतीस। फरवरी 2021 में किस क्रिकेटर को जनवरी 2021 में उनके शानदार प्रदर्शन के लिए ICC men's player of the month award के लिए चुना गया है दोस्तों? किसको? ऋषभ पंत को। ऑप्शन दो सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अड़तीस। चौदह मार्च 2021 को संपन्न list A cricket tournament Vijay Hazare trophy 2020-21 के संबंध में विकल्प में से कौन सा तथ्य है जो सही नहीं है दोस्तों? देखिए, चौदह मार्च 2021 को मुंबई और उत्तर प्रदेश के बीच फाइनल मुकाबला नई दिल्ली स्थित अरुण जेटली क्रिकेट स्टेडियम में खेला गया, सही। तो अरुण जेटली क्रिकेट स्टेडियम कहाँ है? दिल्ली के अंदर। फाइनल मुकाबले में मुंबई ने उत्तर प्रदेश को छह विकेट से पराजित कर चौथी बार इस ट्रॉफी को जीत लिया, यह भी सही है। इस सत्र में मुंबई ने मुंबई के बल्लेबाज पृथ्वी शॉ आठ मैचों में कुल 827 रन बनाए और एक सत्र में सबसे अधिक रन बनाने वाले खिलाड़ी बन गए, ये भी सही, तीनों सही है। तो चौथा अपने आप गलत है। टूर्नामेंट के इस सत्र में गुजरात के अर्जुन नागवासवाला ने सर्वाधिक 20 विकेट सात मैचों में लिए, ये गलत है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर उनचालीस। पांच फरवरी 2021 से 8 मार्च 2021 के मध्य भारत इंग्लैंड के मध्य चार टेस्ट मैचों की सीरीज भारत में संपन्न हुई। इस सीरीज के संबंध में विकल्प में से कौन सा तथ्य सही नहीं है? पहला देखिए, भारत ने यह सीरीज तीन एक के अंतर से जीती, यह तो सही है। सीरीज का पहला match M A Chidambaram stadium Chennai में खेला गया, जिसे भारत ने 227 रन से जीता, यह गलत है दोस्तों। तीसरा देखिए, इस सीरीज में 32 विकेट लेने वाले रविचंद्रन अश्विन को प्लेयर ऑफ the series चुना गया, यह भी सही है।
चौथा कथन देखिए, अश्विन ने तीसरे टेस्ट में जोफ्रा आर्चर को आउट करने के साथ ही टेस्ट क्रिकेट में 400 विकेट पूरे किए, ये भी सही है। तो गलत दो नंबर वाला ऑप्शन दो सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। 9 मार्च 2021 को किस क्रिकेटर को आईसीसी ने फरवरी माह के लिए ICC men's player of the month चुना है दोस्तों? किस क्रिकेटर को चुना है? रविचंद्रन अश्विन को। ऑप्शन तीन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। आईपीएल 2021 के खिताब की विजेता टीम कौन सी है? आईपीएल 2021 की बात कर रहे हैं तो आईपीएल 2021 का खिताब किसने जीता था? चेन्नई सुपर किंग्स ने जीता था दोस्तों। अब बात कर लेते हैं कि आईसीसी जो हमारा आईपीएल 2021 हुआ है, इसका फाइनल मैच किन किन के मध्य खेला गया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए ये बन सकता है मित्रों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है आने वाला। तो आईपीएल मैच का जो फाइनल था दोस्तों वो चेन्नई ने जीता। ये चौदहवां संस्करण था जो फाइनल का मैच चेन्नई ने जीत लिया। इसके साथ जो मैच खेला गया था वो खेला गया था मुंबई इंडियंस के साथ दोस्तों। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन से बनते हैं देखिए मित्रों, आप सभी अभी लंबा वीडियो हो रहा है तो आसानी से देख लें, ये क्वेश्चन बन सकते हैं। आईपीएल 2021 के अंदर ऑरेंज कैप किसके पास रही, यानी सर्वाधिक रन बनाने वाले खिलाड़ी है ऋतुराज गायकवाड़, चेन्नई सुपर किंग्स से 635 रन बनाए। पर्पल कैप किसके पास रही, सर्वाधिक विकेट लेने वाले कौन थे? हर्षल पटेल, बेंगलोर के खिलाड़ी, 32 विकेट लिए 15 मैचों के अंदर दोस्तों इन्होंने। Player of the series, player of the series किसको चुना गया था? हर्षल पटेल को चुना गया था दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर बयालीस, बयालीस नंबर क्वेश्चन है, इकतीस जनवरी 2021 को संपन्न Syed Mushtaq Ali T twenty trophy 2020-21 का खिताब बड़ौदा की टीम को पराजित कर किसने जीत लिया? तमिलनाडु ने। ऑप्शन दो सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 28 दिसंबर 2020 को आईसीसी द्वारा घोषित दशक का श्रेष्ठ वनडे टीम का कप्तान किसे बनाया गया है दोस्तों? किसको? महेंद्र सिंह धोनी को। ऑप्शन तीन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौवालीस, पांच सितंबर 2021 को क्वेश्चन क्या है? 5 सितंबर 2021 को संपन्न बैडमिंटन प्रतियोगिता मैक्सिकन इंटरनेशनल चैलेंज 2021 के पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है दोस्तों? किसने? लुइस एनरिक पेनलवर ने। ऑप्शन आपका यहां पे दो सही रहेगा। ये कहां के खिलाड़ी हैं? स्पेन के। नेक्स्ट में चलते हैं। 5 सितंबर 2021 को संपन्न गोल्फ प्रतियोगिता टूर चैंपियनशिप 2021 का खिताब किसने जीता? किसने जीता? पैट्रिक केटले ने। ऑप्शन एक सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 7 अगस्त 2021 को, ये क्वेश्चन तो हमने पहले देख लिया दोस्तों, पहले देख लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। आईपीएल 2022 में कौन सी दो नई टीमें शामिल होगी?
आईपीएल 2022 नेक्स्ट आईपीएल के अंदर आठ टीमों की जगह दस टीमें हिस्सा लेगी और दस टीमों में दो टीमें ये जुड़ जाएगी, अहमदाबाद और लखनऊ। एक नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम के नए कोच बनाए गए हैं, राहुल द्रविड़। ऑप्शन एक सही रहेगा, रवि शास्त्री की जगह लेंगे ये। नेक्स्ट में चलते हैं, आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 की विजेता टीम। आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 में हुआ, उसकी विजेता टीम कौन बनी है यह आपसे यहां पे पूछा जा रहा है। तो विजेता बनी है दोस्तों कौन? ऑस्ट्रेलिया। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 50 नंबर की ओर। कॉमनवेल्थ खेलों में हाल ही में किस खेल को शामिल किया गया है? महिला क्रिकेट को। ऑप्शन एक, नवंबर के अंदर महिला क्रिकेट को ओलंपिक जो सॉरी कॉमनवेल्थ गेम है उनके अंदर, ओलंपिक के अंदर तो आपको हमने पहले क्वेश्चन बता दिया है। बात कर रहे हैं कॉमनवेल्थ खेलों की, तो महिला क्रिकेट को इसके अंदर 24 सालों के बाद शामिल किया गया है दोस्तों। ये हो गए हमारे क्वेश्चनों की, लेकिन हमने पहले बात की थी कि आपको जो हमारे टोक्यो ओलंपिक है उसके बारे में हम जानकारी देंगे। तो चलते हैं टोक्यो ओलंपिक की ओर। टोक्यो ओलंपिक, देखिए मित्रों, बात किसकी कर रहे हैं हम? टोक्यो ओलंपिक की। टोक्यो ओलंपिक इंपॉर्टेंट जो चीजें यहां पे बनेगी मैं वो आपको बता दूंगा मित्रों। टोक्यो ओलंपिक 2021 में हुआ मित्रों। अब यहां पे मित्रों सबसे बड़ी बात, आयोजन कहां पर हुआ है? टोक्यो नाम से पता चल जाएगा, टोक्यो जापान की राजधानी टोक्यो के अंदर 23 जुलाई से 8 अगस्त के मध्य। सबसे बड़ी चीज, अब इस बार ओलंपिक का शुभंकर क्या था? यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है मित्रों। क्या था? मिराई तोवा, याद रखना मिराई तोवा दोस्तों। दूसरी बात मिराई तोवा। अब बात कर लेते हैं हम भारत की। भारत में इसमें कुल पदक जीते थे सात, सात में से एक स्वर्ण था, दो रजत थे और चार कांस्य थे। स्वर्ण, रजत, कांस्य, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं ये। अब यहां पे कि उद्घाटन के ध्वजवाहक मेरी कॉम व मनप्रीत सिंह थे। उद्घाटन के ध्वजवाहक कौन थे? मेरी कॉम व मनप्रीत सिंह। समापन के ध्वजवाहक कौन थे? बजरंग पूनिया। ये जो स्वर्ण पदक मिला है ये किसको मिला है? नीरज चोपड़ा को। किसको मिला है? नीरज चोपड़ा को दोस्तों। नीरज चोपड़ा एकमात्र जिन्होंने क्या जीता है? स्वर्ण पदक दोस्तों। पहली बार भारतीय तलवारबाज जो ओलंपिक में शामिल हुए वो थी भवानी सिंह दोस्तों। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है ये, तो इतने क्वेश्चन आप याद रख लें, बहुत अच्छा है। भारत का जो ओलंपिक है इसके अंदर 48वां स्थान था पदकों की श्रेणी से। एक नंबर पर संयुक्त राज्य अमेरिका 113 पदक उसने जीते, दो नंबर पे चीन 88 पदक जीते और जापान ने 58 पदक जीते। तो दोस्तों ये थी आज की क्लास। शायद आज के जो क्वेश्चन थे कुछ अटपटे क्वेश्चन आपको लगे होंगे और एग्जाम में इसी प्रकार के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर किसी क्वेश्चन में कोई डाउट है तो कमेंट जरूर करें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।